Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा अबाउट लैंग्वेज सेटिंग्स। ये बहुत ही ज्यादा मिसअंडरस्टूड कॉन्सेप्ट है, ज्यादातर लोगों को पता नहीं है कि लैंग्वेज सेटिंग्स कैसे काम करती हैं। ओवर द इयर्स google ने काफी चेंजेस किए हैं लैंग्वेज सेटिंग्स के अंदर। सो, चलिए बात करते हैं लैंग्वेज सेटिंग्स के बारे में। तो जैसे आप ऐड बनाते हो तो आप देखोगे यहाँ आपके पास ऑप्शन आता है लैंग्वेजेस का, राइट। google आपसे पूछता है कि भैया किस लैंग्वेज में ऐड दिखाना चाहते हो। अब यहाँ लैंग्वेज से मतलब क्या है कि आपका जो यूजर है वो कौन सी लैंग्वेज समझता है। फॉर एग्जाम्पल सपोज करो आपका यूजर समझता है हिंदी, जस्ट हिंदी, उसे इंग्लिश बिल्कुल नहीं आती, और आपकी एड चल रही है इंग्लिश, आपकी जो एड दिख रही है वो दिख रही है इंग्लिश, तो कोई फायदा नहीं है आपको एड दिखाने का, राइट। तो वही google आपसे पूछ रहा है कि भैया आप किस लैंग्वेज में एड दिखाना चाहते हो, ठीक है। अब लैंग्वेज टारगेटिंग काम कैसे करती है पहले तो ये समझो। देखो google जो है वो बड़े सारे सिग्नल्स यूज करता है ये समझने के लिए कि यूजर को कौन सी लैंग्वेज समझ आती है, ठीक है जी। बड़े सारे सिग्नल यूज करता है google। google यूज करता है क्वेरी लैंग्वेज की आप किस लैंग्वेज में सर्च मार रहे हो वो लैंग्वेज यूज करता है। देन google आपकी आपकी सेटिंग्स देखता है, मतलब आपने जो अपना google है वो किस लैंग्वेज में आप चला रहे हो, आपका जो क्रोम ब्राउजर है वो किस लैंग्वेज में सेट है, google ये देखता है। इसके अलावा google ये देखता है कि जो आप वेबसाइट्स पे जाते हो वो किस लैंग्वेज में है, क्या आप हिंदी वेबसाइट्स पे जाते हो, इंग्लिश वेबसाइट्स पे जाते हो, आप कैसी वेबसाइट्स पे जाते हो। इसके अलावा google अपने मशीन लर्निंग को यूज करके और बड़े सारे सिग्नल यूज करके ये देखता है कि आपको कौन सी लैंग्वेज समझ आती है। और एक चीज जो आपको जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है कि Google Ads या कीवर्ड्स को ट्रांसलेट नहीं करता, ठीक है जी। google जो है वो ads को या कीवर्ड्स को खुद ट्रांसलेट कभी भी नहीं करता, ठीक है। तो अब एक बार और समझते हैं कि लैंग्वेज टारगेटिंग काम कैसे करती है। मैं अपना एग्जांपल लेके समझाता हूं आपको। तो सपोज करो मैं, मेरी जो google का सेटिंग है उसमें लैंग्वेज है इंग्लिश, उसमें लैंग्वेज क्या है? इंग्लिश, बट मैं हिंदी वेबसाइट्स भी विजिट करता हूं और से स्पेनिश वेबसाइट्स भी विजिट करता हूं, ठीक है। मेरी लैंग्वेज किस सेटिंग में है, मेरी google की सेटिंग क्या है? इंग्लिश, बट मैं वेबसाइट्स कौन से विजिट करता हूं? हिंदी भी और स्पेनिश भी। इसका मतलब क्या है, google मुझे कौन कौन सी ads दिखा सकता है? ऐसी ads जो इंग्लिश में हो, हिंदी में हो या फिर स्पेनिश में हो। google मुझे ये तीनों ads दिखा सकता है। कौन सी? इंग्लिश, हिंदी या स्पेनिश। अगेन बेस्ड ऑन कि मैं कौन सा कीवर्ड सर्च कर रहा हूं, क्या कीवर्ड मैं सर्च कर रहा हूं, बेस्ड ऑन दैट मुझे इंग्लिश ads भी आ सकती हैं, हिंदी वाली भी आ सकती हैं और स्पेनिश भी आ सकती हैं, राइट। तो google ने यहां पे क्या क्या सिग्नल यूज किया? तो google ने यहां पे सिग्नल यूज किया इंग्लिश, सॉरी मेरी google की सेटिंग्स और मैं कौन सी वेबसाइट्स विजिट करता हूं उसकी इंफॉर्मेशन, ये यूज करके google को पता चल गया कि भैया ये जो यूजर है इंग्लिश भी यूज करता है, हिंदी भी यूज करता है और स्पेनिश भी यूज करता है, तो मुझे तीनों टाइप की ads google दिखा सकता है, राइट। अब अगर आप यहां आओगे तो देखो आपके पास लैंग्वेजेस में क्या ऑप्शन है। एक तो ऑप्शन है ऑल लैंग्वेज। जब आप ऑल लैंग्वेज रखोगे तो इसका मतलब है यूजर कोई भी लैंग्वेज बोले, कोई भी लैंग्वेज समझे, एज लॉन्ग एज उसका जो कीवर्ड है, जो वो कीवर्ड सर्च कर रहा है, एज लॉन्ग एज वो कीवर्ड आपके कीवर्ड से मैच होता है, एज लॉन्ग एज उसकी सर्च टर्म आपके कीवर्ड से मैच होती है, आपकी एड दिख जाएगी। क्यों दिख जाएगी? क्योंकि आपने क्या सेलेक्ट किया हुआ है? ऑल लैंग्वेजेस, ठीक है। दूसरा ऑप्शन क्या है आपके पास? यहां पे लैंग्वेज आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो सपोज मैंने यहां पे ले लिया हिंदी और मैंने यहां पे ले लिया इंग्लिश। अब क्या होगा, खाली उसी यूजर को आपकी एड दिखेगी जिसे हिंदी और इंग्लिश समझ आती हैं। हिंदी और इंग्लिश समझ आते हैं। ये google को कैसे पता चलेगा कि यूजर को हिंदी और इंग्लिश समझ आती है? अगेन जो हमने बात की उसके यूजर के अकाउंट के सेटिंग से, उसकी सर्च हिस्ट्री से, ये google को पता चल जाएगा। तो बस इन्हीं यूजर को आपकी एड दिखेगी, प्लस जो वो सर्च कर रहा है वो कीवर्ड आपके कीवर्ड के साथ मैच होना चाहिए। जैसे मैंने आपको पहले बताया, google खुद कभी भी कीवर्ड या ads को ट्रांसलेट नहीं करता, तो ये आपको माइंड में चीज रखनी है हमेशा, राइट। एक ऑप्शन और है आपके पास कि आप चाहो तो बस एक लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हो, राइट, इंग्लिश। अब अगर मैंने इंग्लिश लिखा मतलब उसी यूजर को मेरी एड दिखेगी जो इंग्लिश समझता हो। ये कैसे पता चलेगा गूगल को? अगेन उसकी सेटिंग्स, उसकी हिस्ट्री से, प्लस जो उसका कीवर्ड है वो मेरे कीवर्ड से मैच होना चाहिए, ठीक है। अब सवाल यह है कि बेस्ट केस सिनेरियो क्या है, आपको क्या सेटिंग यूज करनी है। तो जैसे मैंने आपको कल बताया था कि हमें बेस्ट सेटिंग क्या है, हमें ये नहीं रखने, राइट, और हमें यहां पे क्या रखना है, ऑल लैंग्वेजेस। लैंग्वेजेस में आपको क्या रखना है, ऑल लैंग्वेजेस। बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा सिंपल, ठीक है जी। आई होप आपको क्लियर है लैंग्वेजेस में। अगेन मैं एक बार रिकैप कर देता हूं, गूगल कभी भी कीवर्ड्स को, ads को ट्रांसलेट नहीं करता। और अब गूगल को पता कैसे चलता है कि आपको क्या लैंग्वेज समझ आती है, तो गूगल को ये पता चलता है आपके, अ, गूगल के सेटिंग से या आपकी सर्च हिस्ट्री से, और आपकी एड उन्हीं लोगों को दिखती है जिसे आपकी लैंग्वेज समझ आती है। तो अगर आपने इंग्लिश और हिंदी को अपना लैंग्वेज रखा है, देन उन्हीं बंदों को आपकी एड दिखेगी जिसको इंग्लिश और हिंदी समझ आती है, बेस्ड ऑन जो हमने बात की थी सर्च हिस्ट्री वगैरह, प्लस उसका जो कीवर्ड है वो भी आपके कीवर्ड के साथ मैच होना चाहिए, ठीक है। बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा सिंपल, ठीक है जी। ये छोटी सी ही, छोटा सा लेसन था आज का। Thank you so much for watching the lesson.